आज मेरे अंशन का दूसरा दिन है जैसा कि आप जानते हैं दिल्ली में बहुत पानी की कमी है इतनी भीशन गर्मी में जब दिल्ली वालों को जादा पानी चाहिए था यहाँ पे पानी की कमी हो गई है दिल्ली के पास अपना पानी नहीं है दिल्ली में जो सारा पानी आता है वो पडोसी राज्यों से आता है दिल्ली में कुल एक हजार पाँच एमजीडी पानी आता है जो दिल्ली की घरों में जाता है इसमें से 613 एमजीडी पानी हर्याना से आता है लेकिन पिछले कई हफ़तों से लगातार हरियाना सिर्फ 513 M.G.D. पानी भेज रहा है यानि 100 M.G.D. पानी 100 million gallon प्रती दिन पानी कम भेज रहा है एक M.G.D. यानि 1 million gallon पानी 28,500 लोगों को पानी देता है यानि अगर हरियाना 100 million gallon पानी कम दे रहा है तो 28,000,000 से जादा दिल्ली वालों को पानी नहीं मेंगा 28,000,000 दिल्ली वाले बूंद बूंद पानी के लिए तरस रही मैंने हर संभव रस्ता अपना के देख लिया लेकिन जब किसी भी रस्ते से हरियाना सरकार पानी देने को तयार नहीं हुई तो मेरे पास अंशन पे बैठने के अलावा कोई रस्ता नहीं था दिल्ली वाले इतने कश्ट में हैं, इतने परिशान हैं एक-एक बूंद पानी के लिए तरस रहे हैं इसलिए मैं कल से अंशन पर बैठी हूँ मैंने आज सुबह फिर से दिल्ली जल बोर्ट से सारे आंकड़े मंगवाए लेकिन आज भी पानी की कमी बनी हुई है कल पूरे दिन भर में 110 M.G.D. पानी हर्याना से कम आया है इसका मतलब आज 28 लाख से भी जादा लोगों को पानी नहीं मिल पाएगा मैं इस अंशन पर तब तक बैठी रहूंगी जब तक हर्याना सरकार दिल्ली के लोगों को पानी नहीं देती है मैं तब तक खाना नहीं खाऊंगी जब तक दिल्ली के इन 28 लाख लोगों को पानी नहीं मिल जाता जब तक दिल्ली के 28 लाख लोगों को हर्याना से पानी नहीं मिलता तब तक ये अंशन चारी रहेगा